नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम एक बिल्कुल डिफरेंट विषय पर चर्चा करेंगे जिसका शीर्षक है कि आप कर्म स्थान के मुताबिक आप अपने जीवन में किस पायदान तक की सफलता पा सकते हैं या पाएंगे। यदि ये शीर्षक और इसमें दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। दोस्तों, चलते हैं आज के विषय की तरफ। दोस्तों, ईश्वर ने सभी को दो हाथ, दो पैर, दिमाग सबको लगभग एक जैसा दिया है। रंग रूप इंसान का अलग-अलग हो सकता है, सोचने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन ईश्वर ने अपनी तरफ से लगभग सबको एक जैसा ही व्यवहार सबके साथ किया है। हम अपने आसपास देखते हैं तो दिखाई देता है कि कोई व्यक्ति काम करता है तो उसके रिजल्ट उसको जीवन में काफ़ी बुलंदियों तक ले जा रहे हैं, और कोई व्यक्ति काम करता है तो वो संघर्षों का जीवन बिता रहा है। लोगों को लगता है कि मैं नौकरी कर रहा हूं, शायद इस वजह से मुझे दिक्कत आ रही है, मुझे कारोबार करना चाहिए। और बहुत से लोगों को लगता है कि मैं कारोबार कर रहा हूं, मेरे अंदर कारोबार करने की क्षमता नहीं है या योग्यता नहीं है, मुझे नौकरी करनी चाहिए। लेकिन ये बात काफ़ी हद तक गलत साबित होती है। सबसे अहम बात ये होती है कि आप नौकरी कर रहे हैं या कारोबार कर रहे हैं, इस बात से कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपकी जन्म कुंडली के कर्म स्थान का स्वामी अगर मजबूती के साथ कुंडली में बैठा है, एक अच्छे प्रेशर के साथ, एक अच्छी स्थिति में बैठा हुआ है, तो आप चाहे नौकरी करेंगे चाहे कारोबार करेंगे, आपके प्रयास फलित अच्छे से जरूर होंगे। एक अलग बात है कि अगर आपका, आपकी कुंडली आपकी नौकरी को सपोर्ट ज़्यादा करती है तो आप कारोबार में उतने फलित नहीं हो पाएंगे, नौकरी में ज़्यादा फलित होंगे। और अगर आपकी कुंडली आपके कारोबार को ज़्यादा सपोर्ट करती है तो आप नौकरी करते रहेंगे, लेकिन नौकरी के साथ-साथ आप कारोबार में भी अपनी सफलताओं के शिखर को छू पाएंगे।
तो दोस्तों, कर्म स्थान का मजबूत होना इसलिए जरूरी होता है कि हम जो प्रयास करेंगे, चाहे वो नौकरी में हो, चाहे वो कारोबार में हो, वो किस हद तक फलित होंगे। आज हम एक सबसे सरल और बहुत साधारण तरीके से इसको समझेंगे। दोस्तों, जिस तरीके से हम अपनी लग्न कुंडली देखते हैं, मान लीजिए हमारे लग्न का स्वामी मेष है, मेष राशि हमारे लग्न में लिखी हुई है, अर्थात एक नंबर से हमारा लग्न शुरू होता है, तो हमारे लग्न के स्वामी मंगल होते हैं। इसी तरह से हमारे लग्न के स्वामी शुक्र ग्रह, बुध ग्रह, शनि, बृहस्पति, बुध कोई भी हो सकते हैं, सूर्य, चंद्रमा कोई भी हो सकते हैं, अर्थात किसी भी ग्रह की राशि हमारे लग्न में लिखी हुई हो सकती है। अब यदि लग्न में लिखी हुई राशि यानी नंबर के स्वामी कुंडली में, कुंडली के केंद्र में यानी कि पहले स्थान का लग्न का स्वामी अगर कुंडली के चौथे भाव में, कुंडली के सातवें भाव में, कुंडली के दसवें भाव में, इसे कहते हैं कुंडली के केंद्र स्थान। यदि लग्न का स्वामी कुंडली के पहले, चौथे, सातवें, दसवें इन चार भावों में से किसी भाव में बैठता है और अंशों में कमजोर नहीं होता है, या ये माना जाए कि लग्न का स्वामी कुंडली में पंचम स्थान पर या नवम स्थान पर अर्थात त्रिकोण में बैठता है और अंशों में कमजोर नहीं होता है या पाप पीड़ित नहीं होता है या शत्रु क्षेत्रीय नहीं होता है, तो हम ये मानते हैं कि हमारा लग्न सर्वथा मजबूत है। हमारी पर्सनैलिटी शानदार तौर पर काम करेगी, इसका हम ये अनुमान लगाकर चलते हैं। हमारी मानसिक स्थिरता ज़बरदस्त होगी, हमारी कार्यक्षमताएं हम अपने द्वारा अच्छे से लग्न अच्छे से मजबूती से किसी काम को करने योग्य स्थिति में होगा, हम ये मानते हैं। इसी तरह से दोस्तों, यदि लग्न कुंडली, आपकी जो भी लग्न कुंडली है, चाहे आपके लग्न में कोई भी नंबर लिखा हुआ है, आप उस लग्न से आगे बढ़ते हुए कुंडली के दसवें भाव तक जाएं, दसवें भाव में जो भी नंबर लिखा है अर्थात वो आपका कर्म लग्न है, यानी कुंडली के दसवें भाव में जो नंबर लिखा हुआ है वो आपका कर्म लग्न है। अब आप कर्म लग्न के अनुसार, यानी मान लीजिए मेष लग्न है आपका और आपका कर्म लग्न दस नंबर है, यानी मकर राशि आपके कर्म स्थान में लिखी हुई है।
तो दोस्तों, आप अपने कर्म स्थान के स्वामी, यानी कि आपके जो कर्म स्थान के स्वामी बनते हैं मकर राशि के अनुसार, आपके कर्म लग्न के स्वामी बनते हैं शनि। अब आप ये देख सकते हैं कि कुंडली के, यानी अगर आपका मेष लग्न है तो छठे भाव का स्वामी होगा कन्या राशि, आठवें भाव का स्वामी होगा वृश्चिक राशि और बारहवें भाव का स्वामी होगा मीन राशि। और यदि आपका कर्म लग्न है, आप कर्म लग्न बनाते हैं, तो कर्म लग्न में आपकी कुंडली के छठे स्थान में होगी मिथुन राशि, आपकी कुंडली के आठवें स्थान में होगी सिंह राशि और आपकी कुंडली के बारहवें स्थान में होगी धनु राशि। अब आप दोस्तों इस बात को अपनी कुंडली में ये चेक कर सकते हैं कि आपकी जो कर्म कुंडली आपने बनाई है, कर्म कुंडली के अनुसार, कर्म लग्न के अनुसार शनि अपने घर से छठा, आठवां या बारहवां बैठा हुआ तो नहीं है। अगर ये बैठा हुआ है तो आप ये संभावनाएँ बहुत ज्यादा मानकर चले कि आपको अपने जीवन में जो भी आप काम करेंगे उसमें उसमें आपको बड़े तौर पर संघर्षों का सामना करना पड़ेगा और उसके बावजूद वो काम कितने सफल होंगे इसके बारे में कोई विश्वास के साथ बात नहीं की जा सकती। ये हम आपकी कुंडली के कर्म स्थान के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। बाकी ग्रहों की स्थितियों के अनुसार यदि आपकी कुंडली आपको सपोर्ट करती है तो एक अलग बात है, लेकिन आपका कर्म क्षेत्र मजबूत नहीं हुआ, क्योंकि आपके कर्म स्थान का स्वामी आपकी कुंडली में कर्म स्थान से छठा, आठवां या बारहवां बैठ जाता है। अब दोस्तों, यदि आपके कर्म स्थान का स्वामी आपकी कुंडली के कर्म स्थान का, यानी आपके कर्म स्थान को अगर हमने लग्न में लिख लिया है, यानी हमने उसको कर्म लग्न मान लिया है, मकर आपका लग्न है, अब लग्न का स्वामी अपने घर से चौथे घर, सातवें घर, दसवें घर में बैठ जाता है, तो ये एक शानदार स्थिति है। यानी कि शनि मकर से आपकी कुंडली के चौथे भाव में, मकर से चौथा, मकर से सातवां और मकर से दसवां, इन भावों में बैठ जाता है, तो ये आपके लिए एक शनि की अनुकूल स्थिति, या ये कहा जाए कि आपके कर्म क्षेत्र के स्वामी की अनुकूल स्थिति है। या अगर मकर लग्न का स्वामी आपके कर्म लग्न का स्वामी आपकी कुंडली के पंचम स्थान में, कर्म लग्न के अनुसार पंचम स्थान में, नवम स्थान में बैठ जाता है तो ये आपके लिए एक उत्तम स्थिति यहाँ बनती है। यानी कर्म लग्न का स्वामी अगर केंद्र त्रिकोण में बैठ जाता है और इन्हीं भावों के स्वामियों के साथ बैठ जाता है तो ये एक हाई लेवल की संभावनाएँ बनाता है कि आपको अपने काम काम में, अपने कर्म क्षेत्र में ताबड़तोड़ सफलताएँ मिलने की संभावना यहाँ बनती दिखाई देती है। बशर्ते कि इन ग्रहों पर, जिन ग्रहों की हम बात कर रहे हैं, कर्मेश पर या केंद्र त्रिकोण के स्वामियों पर, जो भी कर्मेश के साथ युति में है, उन पर कोई अशुभ ग्रह का या अशुभ प्रभाव या कमजोर प्रभाव न हो। अब दोस्तों, ये स्थिति केंद्र त्रिकोण की कर्मेश के लिए या लग्नेश के लिए बहुत ही सुंदर मानी गई है। अगर किसी तरह का कोई नेगेटिव प्रभाव नहीं है तो ये सूत्र निश्चित तौर से फलित होता देखा गया है। अब यदि मान लीजिए कि आपके कर्म लग्न का स्वामी यानी आपका कर्म लग्न में मकर लग्न बनता है, मकर लग्न का स्वामी कुंडली में कुंभ राशि में या मीन राशि में, अर्थात अपने घर से दूसरा या तीसरा बैठ जाए या अपने घर से एकादश बैठ जाए, यानी कि वृश्चिक राशि में। तो दोस्तों, ये संभावना यहाँ पर साफ बनती दिखाई देगी आपको कि आपको प्रयास जरूर करने पड़ेंगे, थोड़ा देर सवेर आपके प्रयास पूरे होंगे, हो सकते हैं कि थोड़ा देर हो जाए, लेकिन आपको अपने प्रयासों का लाभ उस कंडीशन में भी मिलेगा। लेकिन अगर कहीं आपकी कुंडली के कर्म लग्न का स्वामी कुंडली के अपने कर्म लग्न से छठा या आठवां या बारहवां बैठ जाता है, चाहे वो कितनी भी सशक्त स्थिति में क्यों ना हो, कितने भी अच्छी स्थिति में क्यों ना हो, वो आपको संघर्षों के दौर में ही जीवन जीता हुआ देखेगा। आप अपने आप को हमेशा संघर्षों में ही महसूस करेंगे। ये बड़ी संख्या में कुंडलियों पर एनालाइज करने के बाद बात सामने आती है। तो दोस्तों, आपके कर्म स्थान में कोई भी राशि लिखी हो, कोई भी नंबर लिखा हो, उसको आप अपना कर्म लग्न मानकर या कर्म कुंडली मानकर आप उसके अनुसार कैलकुलेट करिए। यदि आपके कर्म लग्न का स्वामी अपने घर से एक, चार, पाँच, सात, नौ, दस स्थिति पर है तो ये अति उत्तम स्थिति है।
और यदि आपके कर्म क्षेत्र का स्वामी अपने घर से दूसरा, तीसरा या ग्यारहवां है तो ये स्थिति भी अच्छी स्थिति मानी जाएगी। थोड़ा देर हो सकती है रिजल्ट आने में, लेकिन रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, आपके फेवर में आएगा और आपको लाभ देने वाला होगा। लेकिन अगर आपकी कुंडली का स्वामी, कर्म कुंडली का, कर्म लग्न का स्वामी आपका अपने घर से छठा, आठवां या बारहवां बैठ जाता है तो ये एक बड़े संघर्ष की कहानी इंसान के जीवन में लिखता है। तो दोस्तों, यदि ये आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा। अगले वीडियो में आपके सामने उपस्थित होंगे एक नए विषय, एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।